हिमाचल प्रदेश का इतिहास, इसमें हम सबसे पहले बात करेंगे। आर्य ने भरत जनपद के अधिपति देवोदास के नेतृत्व में अनार्य राजा शांबर को हराया था। किसको हराया था? शांबर को। नेक्स्ट देखते हैं, त्रिगर्तगण ब्यास, सतलुज तथा रावी घाटी के आसपास के क्षेत्रों में रहते थे। कहाँ रहते थे? ब्यास, सतलुज तथा रावी घाटी के आसपास। प्राचीन काल में नूरपुर के लोगों को अदुम्बरगण नाम से पुकारा जाता था। सिरमौर तथा शिमला के लोगों को कुलिंदगण के नाम से जाना जाता था तथा बुशहर के लोगों को असुरगण के नाम से जाना जाता था तथा बिलासपुर के लोगों को शतुद्रगण के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट देखते हैं, सुशर्मा चंद ने नगरकोट में अपनी राजधानी स्थापित की थी। कहाँ की थी? नगरकोट में। नेक्स्ट देखते हैं, बौद्ध धर्म का प्रचार मुख्यतः कांगड़ा, कुल्लू, मंडी और सिरमौर रियासत में हुआ था। नेक्स्ट देखते हैं, पाणिनि और कौटिल्य ने अपनी कृतियों में पहाड़ी सैनिकों को आयुधजीवी तथा शस्त्रोपजीवी कहा है। क्या कहा है? आयुधजीवी तथा शस्त्रोपजीवी कहा है। नेक्स्ट देखते हैं, अशोक द्वारा पहाड़ी राज्यों में बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए मुज्जिम नामक भिक्षु को भेजा था। किसको भेजा था? मुज्जिम नामक भिक्षु को। नेक्स्ट देखते हैं, कुल्लू के राजा वीरयश, विजयमित्र और सत्यमित्र तथा आदुम्बर राजा शिवदास, रुद्रदास, महादेव आदि के सिक्कों पर सर्प, नाग, त्रिशूल तथा स्वास्तिक चिन्ह अंकित हुए मिले हैं। क्या मिले हैं? स्वास्तिक, सर्प, नाग तथा त्रिशूल के चिन्ह। विहंगम मणिपाल जो कि प्रयाग के राजकुमार थे, उन्होंने कुल्लू पर पाल वंश की नींव रखी तथा चंद्रवंशी राजा प्रद्युम्न ने किन्नौर और रामपुर को मिलाकर बुशहर रियासत की स्थापना की थी। नेक्स्ट देखते हैं, मारू जो कि अयोध्या के राजा थे ने चंबा रियासत की स्थापना की थी। किसने की थी? मारू ने। नेक्स्ट देखते हैं, महमूद गजनबी ने 1009 ईस्वी में नगरकोट पर आक्रमण किया था, जो कि उसका भारत पर चौथा आक्रमण था। कौन था? कौन सा? चौथा आक्रमण था। नेक्स्ट देखते हैं, नगरकोट के अन्य नाम है, पहला है सुशर्मपुर, त्रिगर्तपुर, भीमकोट तथा कोट कांगड़ा। नेक्स्ट देखते हैं, नगरकोट किले पर 625 ईस्वी से लेकर 1009 ईस्वी तक कटोच वंश की असीम शक्ति का प्रभुत्व था। किसका था? कटोच वंश का प्रभुत्व था। नेक्स्ट देखते हैं, एक हज़ार उनसठ ईस्वी तक त्रिगर्त शासकों का जालंधर खंड से सदा के लिए शासन समाप्त हो गया था। कब तक? एक हज़ार उनसठ। अगला देखते हैं, तेरह सौ सैंतीस ईस्वी में मोहम्मद बिन तुगलक ने नगरकोट किले पर आक्रमण किया और उस समय वहां का शासक पृथ्वी चंद था। कौन था? पृथ्वी चंद था। नेक्स्ट देखते हैं, तेरह सौ पैंसठ ईस्वी में फिरोज शाह तुगलक ने नगरकोट किले पर आक्रमण किया और उस समय वहाँ का शासक रूपचंद था और उसने कांगड़ा किले पर छः माह तक अपना कब्जा जमाए रखा था। कितने माह तक? छः माह तक। अगला देखते हैं। फिरोज शाह तुगलक का दरबार दरबारी कवि अज्जुद्दीन खालिद खानी, जो कि ज्वालामुखी मंदिर से पुस्तकों को फारसी में अनुवाद हेतु अपने साथ ले गया था। कौन ले गया था? अज्जुद्दीन खालिद खानी। और कहाँ से ले गया था? ज्वालामुखी मंदिर से। नेक्स्ट देखते हैं। पंद्रह सौ छप्पन, पंद्रह सौ बहत्तर, पंद्रह सौ अठासी, पंद्रह सौ पचानवे तथा सोलह सौ चार ईस्वी में अकबर पहाड़ी राज्यों को मुस्लिम राज्य में मिलाने का प्रयत्न करता रहा, लेकिन कांगड़ा में उसे कोई सफलता नहीं मिली। नेक्स्ट देखते हैं। फिरोज शाह तुगलक पौंटा घाटी में अशोक द्वारा बनाए गए बौद्ध स्तूप को कोटला, जो कि दिल्ली में स्थित है, वहां ले गया था। 1804 ईस्वी में गोरखा शासक काजी अमर सिंह थापा ने सिरमौर की राजधानी नाहन में नियंत्रण कर दुर्ग बनाया था। कहाँ बनाया था? सिरमौर की राजधानी नाहन में। नेक्स्ट देखते हैं। 1806 ईस्वी में अमर सिंह थापा ने कांगड़ा किला लूटा था। कब लूटा था? 1806 ईस्वी में। नेक्स्ट देखते हैं। 1809 ईस्वी में अमर सिंह थापा ने नालागढ़, जुब्बल, पुंदर तथा धामी धामी रियासत को अपने अधीन किया था। कब किया था? 1809 ईस्वी में। नेक्स्ट देखते हैं। 1811 ईस्वी में अमर सिंह थापा ने रामपुर, ठियोग, बलसन, कोटगढ़ आदि को अपने अधीन किया। नेक्स्ट देखते हैं। 1814 में अंग्रेज़ों की गोरखा के विरुद्ध युद्ध की घोषणा हुई। कब हुई थी? 1814 में। क्या हुआ था? अंग्रेज़ों का गोरखा के विरुद्ध आक्रमण की घोषणा। नेक्स्ट देखते हैं। 1815 तक अंग्रेज़ों द्वारा सिरमौर, बिलासपुर, जुब्बल, बुशहर, क्योंथल, बांगल, नालागढ़, शांगरी, बघाट आदि पर संरक्षण प्राप्त कर लिया गया था। नेक्स्ट देखते हैं। 1846 तक सभी हिमाचली रियासतें अंग्रेज़ों के अधीन आ गई थी। कब तक आ गई थी? 1846 तक। नेक्स्ट देखते हैं। 550 ईस्वी में मारू ने चंबा रियासत की स्थापना की थी। कब की थी? 550 ईस्वी में। नेक्स्ट देखते हैं। 630 ईस्वी में चीनी यात्री हेनसांग का कुल्लू एवं लाहौल में भ्रमण हुआ था। कब हुआ था? 630 ईस्वी में। किसका हुआ था? हे चीनी यात्री हेनसांग का। नेक्स्ट देखते हैं। सात सौ पैंसठ ईस्वी में वीर सिंह द्वारा सुकेत रियासत की स्थापना की गई थी। कब की गई थी? सात सौ पैंसठ ईस्वी में। कहाँ की स्थापना? सुकेत रियासत की स्थापना। नेक्स्ट देखते हैं। 900 ईस्वी में वीरचंद चंदेल द्वारा कहलूर रियासत की स्थापना की गई थी। कब की गई थी? 900 ईस्वी में। नेक्स्ट देखते हैं। 920 ईस्वी में साहिल बर्मन द्वारा चंबा शहर की स्थापना की गई और अपनी राजधानी को भरमौर से चंबा स्थानांतरित किया था। कहाँ किया था? भरमौर से चंबा स्थानांतरित किया था। नेक्स्ट देखते हैं।
एक हज़ार ईस्वी में बाहू सेन, क्या है इसका? बाहू सेन द्वारा मंडी रियासत की स्थापना की गई थी। किसके द्वारा की गई थी? बाहू सेन द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। एक हज़ार नौ ईस्वी में महमूद गजनवी द्वारा कांगड़ा पर आक्रमण किया गया। कब किया गया था? एक हज़ार नौ ईस्वी में। और जो कांगड़ा आक्रमण था वो उसका भारत आक्रमण का कौन सा क्रम था? चौथा क्रम था। नेक्स्ट देखते हैं। हज़ार अस्सी ईस्वी में अष्टवर्मन द्वारा चंबा में चांदी की मुद्रा का प्रचलन शुरू किया गया था। कब किया गया था? एक हज़ार अस्सी ईस्वी में अष्टवर्मन द्वारा। अगला देखते हैं। एक हज़ार पिचानवे ईस्वी में जेठपाल द्वारा नूरपुर रियासत की स्थापना की गई। कब की गई? एक हज़ार पिचानवे ईस्वी में। किसके द्वारा? जेठपाल द्वारा। अगला देखते हैं। ग्यारह सौ ईस्वी में अजय चंद द्वारा हिंदू रियासत वर्तमान जो कि सोलन है आदि की स्थापना की गई थी। एक हज़ार ग्यारह सौ ईस्वी में अजय चंद द्वारा हिंदू रियासत की स्थापना। अगला देखते हैं। एक हज़ार उनतालीस ईस्वी में राजा रसालू द्वारा सिरमौर रियासत की स्थापना की गई। किस, किसके द्वारा? राजा रसालू द्वारा। अगला देखते हैं। एक हज़ार चौवन ईस्वी में अभोज देव द्वारा कुनिहार रियासत की स्थापना की गई थी। किसके द्वारा? अभोज देव द्वारा कुनिहार रियासत की। अगला देखते हैं। एक हज़ार ग्यारह सौ सत्तर, ग्यारह सौ सत्तर ईस्वी में, ग्यारह सौ चौवन ईस्वी में अभोज देव द्वारा कुनिहार रियासत की स्थापना की गई थी। कब की गई थी? ग्यारह सौ चौवन में अभोज देव द्वारा कुनिहार रियासत की स्थापना। नेक्स्ट देखते हैं। ग्यारह सौ सत्तर ईस्वी में पूरनचंद द्वारा जुब्बल रियासत स्थापित की गई तथा शुभंश प्रकाश द्वारा सिरमौर रियासत को पुनः स्थापित किया गया। बहुत इंपॉर्टेंट है। ग्यारह सौ सत्तर ईस्वी में पूरनचंद द्वारा जुब्बल रियासत तथा शुभंश प्रकाश द्वारा सिरमौर रियासत को पुनः स्थापित किया गया। नेक्स्ट देखते हैं। बारह सौ सत्तर ईस्वी में सिरमौर राजा कौल प्रकाश द्वारा जुब्बल और बलसन रियासत को सिरमौर के अधीन किया गया। किसके द्वारा किया गया था? सिरमौर के राजा कौल प्रकाश द्वारा जुब्बल और बलसन रियासत को अपने अधीन किया। अगला देखते हैं। बारह सौ छत्तीस ईस्वी में दिल्ली की रजिया बेगम के विरोधी निजामुल मुल्क भयभीत होकर सिरमौर में आश्रय लेने के लिए मजबूर हुआ था। कब हुआ था? बारह सौ छत्तीस ईस्वी में। कौन हुआ था? निजाम उल मुल्क, जो कि दिल्ली की रजिया बेगम का विरोधी था। नेक्स्ट देखते हैं। 1240 ईस्वी में मदन सेन द्वारा सुकेत की राजधानी पांगना से लोहारा, जो कि वर्तमान बल में स्थित है, आदि पर स्थानांतरित की गई। कहाँ की गई? पांगना से लोहारा, जो कि वर्तमान समय में बल में स्थित है, वहां स्थापित की गई।
नेक्स्ट देखते हैं, 1340 ईस्वी में बाण सेन द्वारा पराशर मंदिर का निर्माण किया गया। कब किया गया? 1340 ईस्वी में। नेक्स्ट देखते हैं, तेरह सौ सैंतीस ईस्वी में मोहम्मद बिन तुगलक ने कांगड़ा पर आक्रमण किया और उस समय कांगड़ा का राजा पृथ्वी चंद था। अगले नेक्स्ट देखते हैं, 1405 ईस्वी में हरिचंद द्वारा गुलेर रियासत की स्थापना की गई थी। कब की गई थी? 1405 ईस्वी में। नेक्स्ट देखते हैं, 1450 ईस्वी में संसार चंद प्रथम ने कांगड़ा रियासत की गद्दी संभाली। कब संभाली? 1450 ईस्वी में। नेक्स्ट देखते हैं, 1470 ईस्वी में सिबरन चंद द्वारा सिब्बा रियासत स्थापित की गई। कब की गई? 1470 में सिबरन चंद द्वारा सिब्बा रियासत स्थापित। लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, 1471 ईस्वी में तैमूर लंग का सिरमौर की क्यार क्यारदा दून घाटी पर आक्रमण हुआ था। कब हुआ था? 1471 ईस्वी में।